पापा और ममा घर पे नहीं हैं तो उनकी आचाय नहीं बनेगी तो बच्चों के लिए बना रही हूँ बनाना मिल्क शेक जिसे में डाले हैं कुछ बनानाज आलमंड्स फ्रोटीन पाउडर एड़ किया और साथी एड़ किया है मिल्क मिक्सर में चलाया और बस शेक रेड़ी और यहां उदे ने अपना गलास पहले ही उठा लिया क्योंकि उसे अपने शेक को कुछ स्पेशल बनाना है और जैस्मिन इस शेक को एज़ इस ही लेगी क्योंकि इसने 15 डेज का नो शुगर चैलेंज लिया है और यह दूसरे दो गलासीज हैं तनू और विशाल के लिए सैटरेड़ेस को कई बार बच्चे आ जाते हैं और संडे इवनिंग को उनका जाने का टाइम होता है डे कोई भी हो लेकिन एक कप ग्रीन टी विद लैमन में ज़रूर लेती हूँ मैंने इसके बहुत से बेनिफिट देखे हैं लेकिन कोई भी अच्छी चीज आपकी बाड़ी पे अच्छा एफेक्ट अभी करती है जब आपकी ओवर ओल डाइट सही हो चली अब चेक कर लेते हैं वेजटेबल बास्किट क्या क्या और कितना पड़ा है क्योंकि मुझे जाना है वेजटेबल शॉपिंग के लिए कुकंबर पड़े हैं टोमैटोस पड़े हैं कैप्सिकम यहां पर एक बची है येलो हो गई है पहले इसी को यूज करूंगी दो कि पड़ी हैं जब भी आप वेजटेबल शॉपिंग पर जाएं तो इस तरह के चोटे-चोटे कपड़े के बैग साथ में लेके जाएं इनको हमने घर पे ही बनाया है क्योंकि वेजटेबल मार्केट में आपको प्लास्टिक के बैग्स ही मिलेंगे और प्लास्टिक कितना ह यह हम सब जानते हैं तो प्लीज ट्राइट प्लास्टिक सबसे पहले वेजटेबल जो मैं बाए कर रही हूँ वो है ग्रीन बीन्स तो आप इनको हलका सा ब्रेक करके देखें अगर यह एजी ली ब्रेक होती है तो यह अच्छी है जो एजी ली ब्रेक नहीं होती है वो पक चुकी होती है और वो टेस्टी भी नहीं बनती एक जो यूज होती है, वो है green capsicum और मेरे घर में capsicum बहुत ज़्यादा बनती है, छोटा सा एक difference होता है capsicum में, एक होती है female और दूसरा होता है male capsicum जिस capsicum की 3 sides थोड़ी सी उबरी हुई होती है, वो है male capsicum और जिसकी 4 sides उबरी होती है वो है female capsicum, difference इन में बस इतना है कि female capsicum खाने में sweet होती है आप उसे raw भी खा सकते हैं यानि कि हम उसे salad में use कर सकते हैं और male capsicum का इस्तेमाल cooking के लिए जाता है white mushroom curry मेरे बच्चों को बहुत पसंद है बच्चों को तो क्या पूरी family को ही बहुत पसंद है तो जब भी मैं vegetable market आती हूँ तो mushroom ज़रूर बाय करती हूँ mushroom कौन सा अच्छा है कौन सा नहीं वो packet खोल के तो आप चेक नहीं कर सकते लेकिन आप packet से ही अंदाजा लगा सकते हैं जो mushroom का टॉप है वो पूरा clean होना चाहिए यहां पे कोई cut नहीं होना चाहिए ध्यान रखें कि packet में एक mushroom जैसा होगा बाकी के mushrooms भी वैसे ही होंगे आलू बैंगन की सबजी बनानी हो तो मैं चोटी चोटी बैंगनी ही चूज करती हूँ लेकिन इस बर मुझे बनाना है बैंगन का भड़ता तो जब भी आप भड़ते के लिए बैंगन चूज करें तो इतना ख्याल रखें कि उनका color थोड़ा सा dark होना चाहिए और size उनका च टेस्टी नहीं बनता है pumpkin यानि की कद्दू चूज करते वक्त इतना ध्यान रखें कि green कद्दू है तो पूरा green ही होना चाहिए और size होना चाहिए small to medium आलू की भी आजकल बहुत variety आने लगी है आलू आप कोई भी choose करें लेकि इतना ध्यान रखें कि उनमें roots नहीं होनी चाहिए चोटी-चोटी roots भी होती हैं वो भी हमें harm करती हैं क्योंकि वो हमारी body को toxic बनाती है toxins की तो environment में वैसे भी कोई कमी नहीं है तो जान जाएं तो उसके बाद root वाले आलू कभी भी भाए ना करें पहाड़ी आलू मीठा नहीं बनता है तो ज़्यातर में वही भाए करती हूँ बेटा french fries बनाता रहता है तो उसके लिए काम आते हैं कभी आपने आलू sandwiches बनाने हैं आलू प्रांठा बनाने हैं तो उसके लिए काफी tasty लगते हैं और ये आलू में हमेशा एक ही सब्जीवल इसलिए के जाती हूँ मुझे इन पे trust है और इनके आलू हमेशा बहुत अच्छे निकलते हैं अनियन बाई करते वक्त भी एक एक पीस चेक करके लें अगर गला हुआ होगा तो वो बहुत soft लगेगा आपको पता चल जाएगा गीला नहीं होना चाहिए हलका सा भी गीला अनियन अंदर से बहुत बार गला हुआ निकलता है भींडी का तो सबको पता ही है कि कच्छी भींडी ही अच्छी होती है तो जरा सा उसे टिप से तोड के देखें अगर इजिली वो टूट रही है तो इसका मतलब कि वो सही है इंडियन फूड की जान और शान है टोमेटोस हर सबजी और हर दाल में डाले जाते हैं पूरे वीक के लिए बाय करती हूं तो एक एक टोमेटो चुन चुन के लेना पड़ता है तो अच्छे टोमेटोस की पहचान है कि कोई स्पॉट उन पे नहीं होना चाहिए कहीं से भी गला हुआ हलका सा भी गला हुआ नहीं होना चाहिए तोमेटो को हाथ में पकड़के देखें अगर वो थोड़ा हैवी लगता है आपको तो वो ज्यूसी होगा और जूसी होने का अंदाजा आप उनकी स्मेल से भी लगा सकते हैं कुछ चीज़ें अपने किचन गार्डन में भी लगी हुई हैं जैसे कि हरी मिर्च, धनिया, पुदीना तो ये सब चीज़ें मंडी से में बाय नहीं करती हूँ जिंजर और गार्लिक भी हम काफी यूज करते हैं, गार्लिक मेरे पास काफी पढ़ा है तो जिंजर ही लूँगी जिंजर भी हमें पलेन लेना चाहिए, ज्यादा गुमाबदार हो, लिप्टा हुआ हो, तो वो उतना ही वेस्ट होता है फ्रेश जिंजर का कलर भी थोड़ा लाइट होता है और उसका पील भी काफी पतला होता है थोड़ी फूल गोबी और पता गोबी भी बाय करना चाहती थी लेकिन अभी सीजन नहीं है इनका इसलिए वो इतनी फ्रेश नहीं आ रही है तो घर आके काम और भी होते हैं तो इसलिए वजटेबल्स को मैं as it is ही फ्रिज में रख देती हूँ नेक्स्ट मॉर्निंग मैं इनको वाश करूँगी संडी की जो लॉन्डरी होती है वो बहुत जादा होती ही क्योंकि कपड़ों के साथ साथ बेटशीट भी होती है ताल्स भी होते हैं तो नीचे से मॉमा कपड़े उठा चुके हैं और उपर चट से मैं उठाने आई हूँ सोयबीन दाल की रेस्पी काफी लोग पूछते हैं तो चलिए आज बना रही हूँ तो आपके साथ शेयर भी करती हूँ तो इसको मैंने 4-5 घंटे पहले भिगो दिया था अब बॉयल करने के लिए रख रही हूँ दाल के हिसाब से ही आप पानी डालें अपने टेस्ट ही एकॉर्डिंगली सॉल्ट डालें और प्रेशर कुकुर को बंद कर दें एक विसल आ जाए तो फ्लेम लो कर दें और 20 मिनट सक बॉयल होने दें तड़का रेड़ी करेंगे उसके लिए एक पैन में लिए है थोड़ा सा ओयल और साथी डाली है उसमें दाल चीनी गार्लिक डाला है थोड़ा सा अनियन डाल देंगे जिंजर डाल देंगे टर्मिक पाउडर डाल देंगे टोमेटोस एड़ करेंगे ग्रीन चिली एड़ कर कर रही हूं थैं साथी में चिकन लिबर आपको पता घो में हमेरा यह श्की का ड़ला हो जालने हैं हमें तोड़ी शी डालेंगे हम इसमें पॉर फ्रस डाल देंगे पानी और रख देंगे कवर करके इसको पकने के लिए तड़का अच्छे से भुन जाए तो ठंडा करके इसको ग्राइंड कर लें तो देखे इस तरह की ग्रेवी हमारे पास रेडी हो जाएगी और उसके बाद हम इसमें डाल देंगे वाइल की हुई सोया बीन की दाल इस रेसिपी को आप सिर्फ एक बार ट्राइ कीजेगा उसकी बाद ही आपकी ग्रॉसरी लिस्ट में शामिल हो जाएगी तो लीजिए दाल तो हो गई है मेरी रेडी जब तक मेरी चपातियां बनेंगी तब तक स्टफी का खाना भी रेडी हो जाएगा और खाने की कर रहा था कि ममा अच्छा हो गया कि की घृर्स एक्जाम मेयत का है जो जञ़ा प्रेशर है बर्डन है वो पहले ही खतम हो जाएगा प्रेशर वर्ड यू जे किया लेकिन मुझे पता है कि वो खितना प्रेशर लेता है हमारे घर में सिर्फ यह ही एक ऐसा शक्स है जो किसी बिना प्रेशर के जब आप कोई चीज करते हैं चाहे वो पढ़ाई हो या कोई और काम तो उसके रिजल्ट्स ज्यादा बैटर आते हैं अच्छा खाना खाएं और पढ़ते पढ़ते ब्रेक जरूर लें और ब्रेक के दौरान आप वो करें जो आपको गुड फील करवाता हो भी टाइम से यूज कर रही हूँ काफी सारे सब्सकाइबर्स मेरे इसके बारे में जानते हैं जो नए हैं वो नीचे चेक कर सकते हैं स्टफी का खाना भी रेडी हो गया है तो बस इसे बड़े बरतन में निकाल के उसको ठंडा होने के लिए रखूंगी उसके बाद ही उससे सर्फ करूंगी खाना भाना खा के सब काम खतम करने के बाद अपने रूम में जाने से पहले बच्चों के रूम में एंट्री होती है और यह हस्बन के साथ स्टफी की मस्ती जो एक बार उनके ऑफिस से आने के बाद और एक बार रात को सोने से पहले जरूर होती है घर में आपके कोई भी प्यार करें उसे बिल्कुल भी बरदाश नहीं है वो बहुत गुसा हो जाता है और सबसे चोटे बच्चों को ज्यादा लाड़ प्यार मिले तो इसी तरह बिगड़ जाते हैं जिस तरह से हमारा स्टफ ही बिगड़ गया है